नमस्कार प्यारे बच्चों, आज मैं फिर आपके साथ हूँ एक नए विशे पर चर्चा करने के लिए आज हम NCERT इत्यास हमारे अतीत भाग एक कक्षा छटी का पाठ चार क्या बताती हैं हमें किताबे और कबरे पाठ का सार करेंगे इस वीडियो में मैंने इस पाठ के महतवपूर्ण बिंदुओं को आपको समझाने की कोशिश की है आशा करती हूँ कि वीडियो के देखने के बाद आप इस पाठ को अच्छे से समझ पाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का पाठ क्या बताती हैं हमें किताबे और कबरे प्यारे बच्चों दुनिया के प्राचीन तम गरंथों में से एक यानि त्रिगवेद यहाँ पर प्राचीन गरंथों की बात करेंगे वेद संक्या में चार हैं त्रिगवेद, सामवेद, यजूरवेद तथा अर्थवेद इन में सबसे प्राचीन वेद त्रिगवेद है जिसकी रचना लगबग 3500 वर्ष पूर्व हुई त्रिगवेद में 1000 से अधिक प्रार्थनाई हैं जिन्हें सूक कहा गया है सूक्त का मतलब है अच्छी तरह से बोलना तो यहां पर आपका प्रश्न बन जाता है कि सूक्त क्या है सूक्त का मतलब है अच्छी तरह से बोलना ये सूक्त विभिन देवी देवताओं की स्तूती में रचे गए हैं इनमें तीन देवता बहुत महत्पूर्ण है अगनी, इंद्र और सोम अगनी आग के देवता को इंद्र युद के देवता और सोम एक पोधा है जिसमें एक खास पे बनाया जाता है वैदित प्रार्थनाओं की रचना रिश्योत वारा की गई थी, आचारिय विध्यार्तियों को इन्हें अक्षरों, शब्दों और वाक्यों में बाटकर सस्वर पाठ द्वारा कंठस्त करते थे अधिकांश सूक्तों के रचियता सीखने और सिखाने वाले प्रुष्ट है, कुछ प्रार्थनाओं की रचना महिलाओं ने भी की थी बच्चों त्रिगवेद की भाषा प्राक्त संस्कृत या वैदिक संस्कृत कहलाती है अब यहाँ पर आपका प्रश्ण बन जाता है कि त्रिगवेद की भाषा कौन सी तो त्रिगवेद की भाषा प्राक्त संस्कृत या वैदिक संस्कृत कहलाती है यह संस्कृत वर्तमान में स्कूलों में पढ़ाई जाने वाली संस्कृत से थोड़ी भिन है यानि अलग होती है त्रिग्वेद का उच्चारण और श्रवन किया जाता था नै की इन्हें पढ़ा जाता था रचना के कई सदियों बाद इसे पहली बार लिखा गया इसे चापने का काम तो लगबग 200 वर्ष पूर्वी हुआ यानि जब त्रिग्वेद की रचना हुई उसके 200 साल बाद बच्चों इसको चापा गया था आगे है संस्कृत और अन्य भाशाएं संस्कृत भाशा भारोपिय भाशा परिवार का हिस्सा है भारत की कई भाशाएं असमिया, गुजराती, हिंदी, कश्मीरी और सिंधी, एशियाई भाशाएं जैसे फार्सी तथा यूरोप की बहुत सी भाशाएं जैसे अंग्रेजी, फार्सी, जर्मन, युनानी, इतावली, स्पैनिश आदी इस परिवार से जुड़ी हुई है इन्हें एक भाषा परिवार इसलिए कहा जाता है क्योंकि आरंभ में इनमें कई शब्द एक जैसे थे उधारन के लिए मात्र, संस्कृत, मा, हिंदी और मदर अंग्रेजी में भारतिय उप महदवीब में दूसरे भाषा परिवार की भाषाएं भी बोली जाती है उधारन के लिए पूर्वोत्तर परदेशों में तिबबत, बर्मा परिवार की भाषा बोली जाती है तमिल, तेलगू, कर्नड और मल्यालम भाशाएं द्रविड परिवार की भाशाएं हैं जबकि जारखंड और मध्य भारत के कई हिस्सों में बोली जाने वाली भाशाएं आस्ट्रो एशियाटिक परिवार से जुड़ी हुई हैं बच्चो अगला पॉइंट है त्रिगवेद का अध्यन त्रिगवेद की पांडू लीपी का एक पन्ना भुर्च वरिक्ष की छाल पर लिखी यह पांडू लीपी कश्मीर में पाई गई थी लगबग 150 वर्ष पहले त्रिगवेद को सबसे पहली बार छापने के लिए इसका उप्योग किया गया था इसी पांडू लीपी को देखकर अंग्रेजी अनुवाद तियार हुआ यह पांडू लीपी पूने महराष्ट के एक पुस्तकाले में सुरक्षित है यहाँ पर आपको छित्र भी दिखाया गया बच्चो इस पांडू लीपी का त्रिगवेद में सरस्वती सिंधू और उसकी सहायक नदियों व्यास सतलुज वे अन्य का वर्णन कई बार हुआ है परंतु गंगा और यमुना का उलेख एक बार हुआ है त्रिगवेद में सरवाधिक वर्णित नदी सिंधू है तथा सरवाधिक पवित्र नदी संस्कृत है तो यहाँ पर आपका प्रश्ण बन जाता है बच्चो कि त्रिगवेद की सरवाधिक वर्णित यानि जिसका सबसे अधिक वर्णन किया गया वो नदी कौन सी है वो नदी सिंधू नदी है सबसे पवित्र नदी कौन सी है सबसे पवित्र नदी बच्चो सरस्वती है अब देखते हैं त्रिगवेद में मवेशी घोड़े और रत के लिए क्या लिखा हुआ है त्रिगवेद में मवेशियों, बच्चों, खासकर पुत्रों और घोडों की प्राप्ती के लिए अनेक प्राप्तनाए है घोडो को लडाई में रत खीचने के लिए काम में लाया जाता था इनलडाईों में मवेशी जीत कर लाया जाते थे लडाईयां वैसे जमीन के लिए भी लड़ी जाती थी जहां अच्छे चारगा हो या जहां पर जो जैसी जल्दी त्यार हो जाने वाली फसलों का उपजाया जा सकता हो कुछ लड़ाईयां पानी के श्रोत्रों और लोगों को बंदी बनाने के लिए भी लड़ी जाती थी युद में जीते गए धन का कुछ भाग सरदार रख लेते थे तथा कुछ हिस्सा पुरोहितों को दिया जाता था शेश धन आम लोगों में बाटा जाता था कुछ धन यग के लिए भी परियुक्त होता था यग की आग में घी अनाज और कभी कभी जानवरों की आहूती भी दी जाती थी अधिकांश पुरुष इन युदों में भाग लेते थे कोई स्थाई सेना नहीं होती थी लेकिन लोग सभाओं में मिलते जुलते थे और युद्वे शक्ती के विशे में सलहा मश्वरा करते थे वहाँ ये ऐसे लोगों को अपना सरदार चुनते थे जो बहदुर और कुशल योधा हों लोगों की विशेषता बताने वाले शब्द पुरोहितों को ही कभी कभी प्राह्मन कहा जाता था ये यग और अनुष्ठान करते थे त्रिकवेद काल में राजा ने तो बड़ी राजधानियों और महलों में रहते थे ने इनके पास सैना थी और ने ही ये करवसूलते थे ये ही नहीं राजा के मिर्त्यू के बाद उसका बेटा अपने आप ही शाशक नहीं बन जाता था क्योंकि राजा एक परकार का सरदार था उसकी शक्तियां सीमित थी आभास होता है कि कभीले की आम सभा जो समीती कहलाती थी अपने राजा को चुनती थी त्रिगवेदिक काल में जनता या पूरे समुदाय के लिए दो शब्दो जन और विश का परियोग होता था वैश्य शब्द विश से ही निकला है त्रिगवेद में विश और जनों के नाम मिलते हैं इसलिए हमें पुरू जन या विश, भरत जन या विश जैसे कई उलेख मिलते हैं आर ये लोग अपने विरोधियों को दास या दस्यू कहते थे दस्यू वे लोग थे जो यग नहीं करते और शायद दूसरी भाशाएं बोलते थे बाद के समय में दास, इस्त्रीलिंग दासी, शब्द का मतलब गुलाम हो गया उन्हें उनके मालिकों की संपत्ति माना जाता था जो भी का मालिक चाहते थे उनहें वैसब करना पड़ता था खामोश प्रहरी, कहानी महापाशाणों की महापाशानों यानि अब हम पत्थरों की बात करेंगे बच्चों जिस युग में उप महाद्वीब के उत्तर पश्चिम में त्रिगवेद के रचना हो रही थी उसी समय कुछ अन्य जगों पर महापाशानी कबरे बनाने की प्रता का विकास हो रहा था कब्र बनाने के लिए बड़े बड़े पत्थरों का परियोग ही महा पाशान महा मतलब बड़ा पाशान मतलब पत्थर यानि बड़ा पत्थर कहलाया ये शिलाखंड दफन करने की जगे पर लोगों द्वारा बड़े अच्छे ढंग से लगाये गए थे महा पाशान कब्रे बनाने की प्रथा लग-बग 300 वर्ष पूरु शुरू हुई यह प्रथा दख्कन, दक्षिन भारत, उत्तरपूरवी भारत और कश्मीर में प्रचलित थी अब आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि कब्र बनाने की प्रथा कहां परचली थी तो दक्कन, दक्षिन भारत, उत्तरपूरु भारत और कश्मीर में परचली थी वच्चों कुछ महापाशान जमीन के उपर ही दिख जाते थे, कुछ महापाशान जमीन के भीतर भी होते हैं, इस तरह के महापाशानी कब्रों को ताबुत, शुवाधान, सिस्ट कहा जाता है यहां दिखाई गई सिस्ट में पोर्ट होल बड़ा सुराक है जो शायद पत्थरों से बने हुए कमरे में जाने का रास्ता है तो आप से पूछा जा सकता है कि पोर्ट होल क्या होता है तो आप बताएंगे कि पोर्ट होल पत्थरों से बने हुए कमरे में जाने का रास्ता था कई बार पुरा तत्विदों को गोला कार सजाय हुए पत्थर मिले हैं, कई बार अकेला खड़ा हुआ पत्थर मिलता है, ये ही एक मात्र पर्मान है जो जमीन के नीचे कबरों को दर्शाते हैं सभी महापाशानी कबरों में कुछ समानता हैं, समानत है मिर्तकों को खास किस्म के मिट्टी के बर्तनों के साथ दफनाया जाता था, जिन्हें काले लाल मिट्टी के बर्तन के नाम से जाना जाता है यह एक ऐसी समानता है जो लगभग सभी महापाशानी कबरों में मिलती हैं, इनके साथ ही विभिन कबर में लोहे के ओजार और हतियार, घोडों के कंकाल और सामान तथा पत्थर और सोने के गहने भी प्राप्त हुए हैं प्यारे बच्चों, यहां चित्र में आपको पत्थर के हतियारों के चित्र दिखाए गई हैं अब बात करते हैं लोगों में सामाजिक ऐसमानताओं के बारे में पता लगाने की ब्रहम गिरी में एक व्यक्ति की कब्र में तेति सोने के मन के और शंक पाए गए जबकि दूसरे कंकालों के पास सिर्फ कुछ मिट्टी के बरतन ही पाए गए जो उस व्यक्ति की सामाजिक स्थिति की भिन्नता को दर्शाता है कुछ लोग अमीर थे तो कुछ लोग गरीब थे कुछ लोग सरदार थे तो दूसरे अनुयाई अब किसी के पास सोने के मन के मिले और किसी के पास मिट्टी के बरतन मिले तो उनसे सामाजिक स्थिति का ग्यान तो हो ही जाता है बच्चो कुछ कबरों में एक ही परिवार के लोगों को एक ही स्थान पर अलग-अलग समय दफनाया गया था बाद में मरने वाले लोगों को परिवार के सदस्य की पहले से बनी कबरों में लाकर दफनाया जाता था कबरों को पहचानने के लिए उस पर गोलाकार या खड़े पत्थर के चिन बनाये जाते थे कबर के अंदर परवेश करने के लिए एक बड़ा रास्ता बड़ा सुरंग होता था जिसे पोर्ट होल कहा जाता है इनाम गाओं के एक विशिष्ट व्यक्ति की कबर इनाम गाओं भीमा की सहायक नदी घोड के किनारे एक जगह है इस जगह पर 3600 से 2700 वर्षपूर्व लोग रहते थे यहां से प्राप कबरों से अनेक जानकारी मिलती है यहां वेस्क लोगों को प्राय सीधा लेटा कर दफनाया जाता था तथा उनका सिर उत्तर की ओर होता था कई बार उन्हें घर के अंदर ही दफनाया जाता था ऐसे बरतन जिन में शायद खाना और पानी हो दफनाये गए शव के पास रखे जाते थे एक आदमी को पांच कमरो वाले मकान के आंगन में चार पैर वाले मिट्टी के एक बड़े से संदूक में दफनाया गया था बस्ती के बीच में बसा यह घर गाउं के सबसे बड़े घरों में से एक था इस घर में एक अनाज का गोदाम भी था शव के पैर मुड़े हुए थे चरक सहीता आज से लगबक 2000 वर्षपूर चरक नाम के परसित वैद हुए थे उन्होंने चिकितसा शास्त्र पर चरक सहीता नाम की किताब लिखी थी प्रश्न बनता है आपका कि चरक सहीता किताब किस ने लिखी तो चरक सहीता चरक नाम के परसित वैद ने लिखी थी वे कहते थे कि मनुशे के शरीर में 360 हडिया होती हैं जो आधनीक शरीर रचना विज्ञान की 206 हडियों से काफी ज्यादा है संभत है चरक ने अपनी गिंती में दात हडियों के जोड और कार्टी लेज को जोड कर यह संख्या बताई थी तो प्यारे बच्चों ये आपके पाट का सार पूरा हुआ आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे और इस पाट को समझने की कोशिश करेंगी आज के लिए इतना ही अगली वीडियो में आपसे फिर मिलूंगे तब तक इंतजार कीजिए अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने साथियों के साथ शेयर कीजी, धन्यवाद.